Hello guys, I am Bridge, welcome to VocabIQ. आज हम लोग पढ़ेंगे इडियम। चलिए शुरू करते हैं। पहला है फील ब्लू। फील ब्लू मतलब क्या होता है? नीला महसूस होना। लेकिन इसका मतलब क्या होता है? टू फील सैड, दुखी होना या उदास महसूस करना। Sarah felt blue after her divorce. Divorce माने होता है तलाक, अलगाव, विवाह अनुच्छेद। I have been feeling blue ever since I have heard that my daughter will be moving abroad for good. इसमें दो vocabulary है, एक हर्ड है। हर्ड मतलब क्या होता है? सुना। अब्राड, अब्राड मतलब क्या होता है? विदेश, स्वतंत्र, घर के बाहर, परदेश में, चारों ओर फैला हुआ, ये होता है अब्रॉड। अब हम लोग आगे vocabulary पढ़ेंगे जिसमें है एक फील ब्लू के बाद शुरू करते हैं। इडियम है night owl. A person who prefer to be awake late at night. जैसे इसमें क्या है, उल्लू। उल्लू क्या करता है? रात में जगता है, इसीलिए वहां से इडियम को उठाया गया है। रात को जगने वाला, एक ऐसा इंसान जो देर रात तक जगता है या जागता है, रात का उल्लू। My wife's a night owl, but I like to be in bed by ten o'clock. In my younger days I was quite a night owl and would often stay up until sunrise. ये था vocabulary night owl, a person who prefers to be awake late at night. तो आप लोग में से बहुत लोग होंगे जो रात में जगते होंगे, है कि नहीं? रात में जग के पढ़ाई करते हैं तो उसको कोई बोल सकता है कि नाइट आउल। आगे चलते हैं, ड्रॉप द बॉल। क्या मतलब होता है? गेंद को गिराओ, ड्रॉप द बॉल। आगे इसमें क्या है? To make a mistake specially by doing something in a stupid या careless way. To make a mistake, गलती करना। एग्जाम्पल्स की बात करते हैं। For God's sake don't drop the ball on this.
We are relying on you. इसका मतलब क्या हुआ? रिलाई बहुत बार पेपर में आया हुआ रिलाई माने होता है भरोसा करना। आगे है everything was going fine in the election until my campaign manager drop the ball. Campaign माने क्या होता है? अभियान, मुहिम, आंदोलन, ये सब मतलब होता है कैंपेन का। तो ये था ओके मतलब ड्रॉप द बॉल. हम लोग आगे चलते हैं। इन डीप वाटर, गहरे पानी में, इन डीप वाटर, या बोल सकते हैं इन अ डिफिकल्ट, कठिनाई में, या सीरियस सिचुएशन, जब ऐसा सिचुएशन हो जो सीरियस हो, इन डीप वाटर, गहरे पानी में। एग्जाम्पल्स है John is having trouble with back taxes, he in deep water. John समस्या में है क्योंकि टैक्स भरना है उसको, इसलिए ही इज डीप वाटर। आगे है I am in a deep water, I am in a deep water because I lied to my wife. मैं भी मतलब कि गहरे पानी में हूँ क्योंकि मैंने अपने वाइफ से झूठ बोला है। तो झूठ कोई भी बोलेगा वो गहरे पानी में ही जाएगा। लाई माने झूठ बोलना। अब हम लोग चलेंगे आगे जो IDIOM है उस पर पढ़ते हैं। एज फिट एज फिडल। आज के बाद से आप लोग बोलोगे भला चंगा। As fit as a fiddle, भला चंगा, प्रसन्न होना, संतुष्ट होना। To be very healthy and strong, भला चंगा, प्रसन्न होना, संतुष्ट होना, किसी को बोल सकते हो कि as a fit as a fiddle. Examples की बात करते हैं। My grandmother 89 but she as as fit as fiddle. मेरी जो दादी हैं 89 की हैं, बट फिर भी वो भला चंगा है, प्रसन्न है, संतुष्ट है, एज फिट एज फिडल है। अगला है yes I did have surgery a few months ago but I am as a fit as a fiddle now. मेरा कुछ महीने पहले सर्जरी हुआ है लेकिन मैं फिर भी भला चंगा हूँ। आगे चलते हैं।
डॉग डेज, डॉग डेज का <clears throat> मौसम आया ही है गर्मी का, अत्याधिक गर्मी के दिन को बोलते हैं डॉग डेज। बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है। The hottest day of the summer, इसकी बात करते हैं एग्जाम्पल्स के। As a kid I loved lounging in the swimming pool during the dog day of summer. Lounging क्या होता है? लाउंजिंग मौज करना, व्यर्थ समय नष्ट करना, व्यर्थ समय घूमना, इधर उधर घूमते रहना। और क्या मतलब होता है इसको लाउंज बोलते हैं। लाउंज माने होता है बैठक, विश्राम, सुस्ताना, शराब, पतिचालय, मौज करना, लाउंज। अगला है during the dog days of summer people prefer to remain indoors and go out as a little as possible. तो आप लोग ना फिर से पढ़ लेते हैं। During the dog days of summer people prefer to remain indoors and go out as little as possible. और जब तो लोग घर में रहना पसंद करते हैं। आप लोग कैसा लगा? सब अच्छा लगा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए।